नमस्कार, मैं अनुराग, आप देख रहे हैं मेरे साथ महासंग्राम। इस समय madhyapradesh के वरिष्ठ पत्रकार, स्वदेश समूह के समूह संपादक अतुल तारे जी हमारे साथ हैं। अतुल जी, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है।
नमस्कार अनुराग जी।
चुनावी रणभेरी बज चुकी है, शंखनाद हो चुका है।
जी।
आप देखिए कि दोनों तरफ से इस समय जवानी जंग बहुत तेज चल रही है।
बिल्कुल सही कहा आपने। और जो जवानी जंग की आपने बात की, तो निश्चित रूप से राजनीति का स्तर, खासकर भाषा के स्तर पर जिस ओर जा रहा है, मैं पिछले तीन दशक से लगभग चुनावों को देख रहा हूँ और देख के बहुत मन में पीड़ा होती है कि आखिर भारतीय राजनीति पक्ष और विपक्ष लोकतंत्र की खूबसूरती है और निश्चित रूप से आरोप प्रत्यारोप चुनाव के दौर में लगते ही हैं।
नहीं अतुल जी, मेरा ये था कि आरोप प्रत्यारोप से कोई आपत्ति नहीं है। आरोप प्रत्यारोप पहले तो ये होता था कि बिल्कुल अब शोले फिल्म की तरह होते हैं कि मैं तेरा खून पी जाऊंगा टाइप के।
हम्म, हम्म। वही मैं कह रहा हूँ कि मैं आपको अनुराग जी एक उदाहरण बताता हूँ। आप तो ग्वालियर से हैं, बहुत एक अच्छा सा प्रसंग आपको याद दिलाना चाहता हूँ, आपने पढ़ा भी होगा। सन उन्नीस सौ चौरासी की बात है और हम सब जानते हैं कि श्रीमती इंदिरा गांधी की दुखद हत्या होती है और उसके बाद एक सहानुभूति लहर, और उस सहानुभूति लहर के चलते अटल बिहारी वाजपेयी जी चुनाव हार जाते हैं और माधवराव सिंधिया चुनाव जीतते हैं। चुनाव जीतने के बाद दिल्ली में सिंधिया जी से ये प्रश्न एक पत्रकार करते हैं और उनसे पूछते हैं, और क्या प्रश्न हुए, क्या उत्तर हुए ये तो पता नहीं, लेकिन उस, क्योंकि एक पत्रकार बिरादरी का एक सामान्यतः रहता ही है, तो उन्होंने अटल जी से ये पूछा कि हमारी सिंधिया जी से बात हुई थी और सिंधिया जी ने कहा कि दरअसल मैं चुनाव ग्वालियर से इसलिए लड़ा कि अटल जी ने ये कहा था कि माधवराव अगर बहुत लोकप्रिय हैं तो ग्वालियर में आके चुनाव लड़ें तो उनको उनकी औकात पता चल जाएगी। अटल जी ने कहा कि राजनीति की ये शब्दावली मेरी नहीं है और माधवराव सिंधिया के लिए तो कतई हो ही नहीं सकती। सिंधिया जी को मैं ही जनसंघ की मैंने उनको सदस्यता दिलवाई थी। ये अलग बात है कि आज वो कांग्रेस में है। बात सिर्फ इतनी है, यहाँ से आप ध्यान दीजिए, बात सिर्फ इतनी है कि एक बार मैंने संसद के कॉरिडोर में सिंधिया जी से पूछा था कि क्या आप ग्वालियर से चुनाव लड़ेंगे? सिंधिया जी ने उस पर मना कर दिया था। सिंधिया जी क्यों ग्वालियर आए, कांग्रेस की क्या रणनीति थी, इस पर मैं विस्तार से नहीं जाना चाहूँगा, अटल जी ने कहा। लेकिन सिंधिया जी ग्वालियर से चुनाव लड़े और जब ग्वालियर से वो चुनाव लड़ेंगे और एक महाराजा वोट मांगेगा तो प्रजा निश्चित रूप से अपना आशीर्वाद देगी और मुझे मालूम था कि मैं चुनाव हारूंगा। लेकिन सिंधिया जी के इस आचरण को मैं बार बार कह रहा हूं अनुराग जी, वो उदाहरण मुझे आज तक मैं बार बार देता हूं, कई बार देता हूं। अटल जी कहते हैं कि सिंधिया जी के इस आचरण को मैं वचन भंग की संज्ञा तो नहीं दूंगा, परंतु परस्पर संबंधों की कसौटी पर इसे उचित भी नहीं ठहरा पाऊंगा।
देखिए, ना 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 अब इंदिरा जी हैं, ना अटल जी हैं, अभी का जो दौर है, अब तो आरोप प्रत्यारोप आपके पास कुछ साक्ष्य होते नहीं हैं, आप जवानी जमा खर्च करते रहते हैं और सोचते हैं कि चुनाव जीत जाएंगे।
ये अटल जी थे। हाँ, वही मैं देख रहा हूँ ना कि दरअसल अब कांग्रेस के पास कहने के लिए कुछ नहीं है, तो करोड़ों के घोटाले, अरबों के घोटाले, हम उस स्तर पे आ गए हैं कि हम आरोप लगाएं और सामने वाला स्पष्टीकरण देता रहे, सफाई देता रहे। मैं ये कह रहा हूँ, इसका आशय ये नहीं कि मैं भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ है, ये मैं कह रहा हूँ। मैं कोई भारतीय जनता पार्टी को क्लीन चिट देने के लिए यहाँ नहीं बैठा हूँ। मेरा कहने का मतलब है कि अगर कांग्रेस कोई आरोप लगा रही है, जिम्मेदार विपक्ष है और केंद्र की सत्ता का भी उनको लंबा अनुभव है, अगर kamalnath जी, दिग्विजय सिंह जी अगर भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगा रहे हैं तो आरोप के साथ प्रमाण दे, या भारतीय जनता पार्टी भी अगर कांग्रेस के विषय में कुछ कहना चाह रही है तो सप्रमाण बात करे। अब प्रमाणों की बात नहीं होती, अब जुमलेबाजी की बात होती है।
अब अब कम, kamalnath जी की आपने चर्चा की, उनको करप्ट नाथ कहना, करप्शन नाथ कहना, ये ये कौन सी शब्दावली है?
हम्म। बहुत बहुत हल्की राजनीति, बहुत हल्की राजनीति, बहुत हल्की राजनीति है कि एक पूर्व मुख्यमंत्री केंद्र में लंबे समय तक वो मंत्री रहे हैं और हम जिस तरह के वीडियोस आ रहे हैं, रील्स आ रही हैं, मैं तो कह रहा हूँ कि राहुल गांधी के विषय में भी, और मेरा यह मानना है कि राहुल गांधी जी की ज़रूरत से ज़्यादा आलोचना और उनको बार-बार पप्पू कहलाना या उनकी हर छोटी बड़ी बात पे, आज मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हो सकता है कि बात करते करते मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ और कोई स्लिप ऑफ टंग हो जाए, पर अब मैं उतनी ही, आज तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जमाना है, उतना चलाते रहिए।
एडिट करके आप चला दीजिए उसको।
अब वो कहाँ राहुल गांधी उसकी सफाई देने जाएंगे, या मोदी जी कुछ कह रहे हैं और अगर कोई आंकड़ा कोई ऊंचा नीचा हो गया, हो सकता है ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है, आपके साथ हो सकता है, हमारे साथ हो सकता है, लेकिन हम क्यों जनता को इतना भ्रमित करना चाह रहे हैं? हम उनको खराब बताकर तुम्हारी कमीज मेली है ये कह के मैं अपनी सफेद क्यों बताना चाह रहा हूँ? ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और
मुझे लगता है कि ये जिस तरह के दौर में हम आ गए तो अभी हमारे कानों को तैयार रहना चाहिए। तमाम किस्म के अपशब्द एक दूसरे के बारे में, तमाम असंसदीय शब्द एक दूसरे के बारे में कहने सुनने को मिलते रहेंगे।
जी,
जनता का मूड क्या है?
जनता का मूड निश्चित रूप से धीरे धीरे भारतीय लोकतंत्र परिपक्व हो रहा है और madhyapradesh तो अभी इस मामले में सौभाग्यशाली है कि लगभग दो ध्रुवीय, यानी अभी कोई तीसरे चौथे दल की गुंजाइश भारतीय जनता पार्टी ने madhyapradesh के संदर्भ में तो ज़्यादा नहीं दिखाई देती। लेकिन इस बार जिस तरीके से कल ही श्री अखिलेश यादव जी का जो स्टेटमेंट आया कि कांग्रेस ने उनको धोखा दिया, तो समाजवादी पार्टी भी पूरी ताकत से संभवतः चुनाव लड़ने का प्रयास करेगी। हालांकि उनकी ज़मीन पे कितनी ताकत है ये तो चुनाव परिणाम बताएँगे। आम आदमी पार्टी भी सक्रिय है, बहुजन समाज पार्टी भी सक्रिय है, लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि संघर्ष तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच है और अभी जनता निर्णय नहीं, स्वयं नहीं कर पा रही, जैसा मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ। एक तरफ एक लंबे समय तक भारतीय जनता पार्टी सरकार में है तो उसको लेकर स्वाभाविक रूप से उनकी अपनी अपेक्षाएँ जो होती हैं, अपेक्षा शब्द ही ऐसा है कि वो अपने आप में अमर है, वो पूरी तो कभी होती ही नहीं है, हमेशा जीवित ही रहती है। तो स्वाभाविक रूप से एक लंबे समय तक सरकार है तो उसको लेकर उनका अपना आक्रोश है। लेकिन वही वो पंद्रह महीने का हाल ही में शासन kamalnath जी की सरकार का भी देख चुकी है और इसके पहले दिग्विजय सिंह जी की सरकार को भी देख चुकी है, तो वो अभी तोल रही है, दोनों को ही तोल रही है। और लगभग लगभग हम फिर 2018 के मुहाने पे ही खड़े हैं जो 2023
इंपॉर्टेंट बात है कि हम 2018 के मुहाने पर खड़े हैं और एक महत्वपूर्ण बात अतुल तारे साहब ने कही कि जनता तोल रही है। लोकतंत्र में अगर जनता तोल मोल के वोट दे, मोल भले ही ना करे लेकिन तोले ज़रूर, प्रत्याशी को तोले, पार्टियों को तोले, उनके कामों को तोले। विकास की जितनी बात करते हैं वो विकास के काम जनता के सामने होते हैं। जो वादे दिखाए जाते हैं एक चमकीली बंधनवारों में मतदाता को सजा दिया जाता है कि आपके लिए ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। इसमें एक फ्री बेस सामने आया कि हर चीज़ फ्री में देना, कि आप सब पंद्रह सौ दोगे तो हम हज़ार देंगे, आप हज़ार दोगे तो हम पंद्रह सौ, दो हज़ार देंगे, तीन हज़ार देंगे, आपको स्टाइफंड देंगे, आपको ये करेंगे। ये परंपरा ठीक है क्या?
नहीं है ना। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने एक बात कही थी, भारतीय राजनीति में, सक्रिय राजनीति में उनको रहने का दुर्भाग्य से कम अवसर प्राप्त हुआ क्योंकि असमय उनकी दुखद निधन हुआ, परंतु उन्होंने मतदाता परिष्कार की भी बात कही थी।
निधन हुआ उनका,
मतदाता का भी परिष्कार होना चाहिए, उनके मानस का भी परिष्कार होना चाहिए। वो दृष्टा थे, उन्होंने कहा था कि अगर लोकतंत्र में वोटर को लुभाने के लिए इस तरह की पद्धति अगर आगे बढ़ी, यानी ये बात है सत्तर से और पूर्व की, तब तो इतना दौर नहीं था, लेकिन मैंने जैसा कि कहा कि वो दृष्टा थे, वो देख रहे थे कि भारतीय राजनीति जिस ओर जा रही है, मतदाता को प्रलोभन देने का चलन शुरू हो गया है और अगर ये आगे और बढ़ा तो निश्चित रूप से ये लोकतंत्र के लिए भी दुर्भाग्यपूर्ण होगा, देश के लिए भी होगा, देश की अर्थव्यवस्था के लिए भी होगा। और आज हम देख रहे हैं कि सारी ही योजनाएं, चाहे वो दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार हो या भारतीय जनता पार्टी की हो या कांग्रेस की हो, हम लगातार लोगों को निष्क्रिय कर रहे हैं और इससे कहीं ना कहीं टैक्स पेयर में भी आक्रोश बढ़ रहा है।
आक्रोश बन रहा है।
खासकर मैं madhyapradesh के संदर्भ में आपसे जानना चाहूँगा तो जी कि तमाम सारे घोषणाएँ kamalnath जी ने की कि सौ यूनिट बिजली माफ़, दो सौ हाफ, लाडली बहन को पंद्रह सौ देंगे साहब, और उसके बाद गैस सिलेंडर पाँच सौ रुपये में कर देंगे, शिवराज जी ने साढ़े चार सौ में कर दिया। ये जो कंपटीशन है, ये एक अंधा कंपटीशन जो चल रहा है राजनीति में, क्या ये प्रदेश को ऊंचाइयों तक पहुंचाने में कहीं कारगर साबित होगा?
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया अनुराग जी। मैं अभी कुछ दिन पहले ही एक चैनल की डिबेट में था, news 18 की, और वो जिस दिन कांग्रेस ने वचन पत्र जारी किया था, तब आदरणीय भूपेन्द्र जी इस विषय पे नाराज़ हो गए थे। मैंने यही कहा था कि कांग्रेस ने आज वादों की इतनी झड़ी लगा दी है, तो वो ये समझे कि मैं कांग्रेस की बात कर रहा हूँ तो कहीं मैं बीजेपी को बचाने के लिए बात कर रहा हूँ। मैं ना बीजेपी को बचाने की बात कर रहा था, क्योंकि बात कांग्रेस के वचन पत्र पर हो रही थी, तो मैंने सिर्फ उनसे इतना पूछा था कि कांग्रेस यह बताए कि आज वचन पत्र में आपने इतने सारे वादे कर रखे हैं और madhyapradesh की अर्थव्यवस्था को लेकर आप भी लगातार चिंताएं प्रकट कर रहे हैं, तो आखिर ये वादे पूरे करने के लिए खजाने में पैसा है क्या, और खजाना आपके पास है क्या, और आप किस प्रकार इसको पूरा करोगे। यद्यपि उनके पास जवाब नहीं था तो वो नाराज हुए। खैर, मेरा आशय उनका नाम कोट करने का कोई इरादा नहीं था, परंतु और मैं उनके प्रति भी पूरा सम्मान रखता हूँ, उनने अपनी बात कही, पर यह बात अपने आप में है कि निश्चित रूप से जिस तरह से चाहे वो सरकार निश्चित रूप से लोक कल्याण के लिए, मैं सरकार का प्राथमिक कर्तव्य लोक कल्याण है, और अगर कोई वास्तव में वंचित है तो उसकी चिंता सरकार को करनी चाहिए, लेकिन वो एक सीमा से बाहर वो प्रलोभन तक आए, बल्कि अब प्रलोभन तो एक शुगर कोटेड शब्द है, अब तो ऐसा लगता है कि हम शायद मतदाता को रिश्वत दे रहे हैं और मतदाता भी ले रहा है, और अगर वो ले रहा है तो उसको नेतृत्व भी कैसा मिलेगा इस पर उसे विचार करना चाहिए, फिर उसे नेतृत्व से भी शिकायत नहीं करनी।
हमारे यहाँ bharat में कहा जाता है कि रिश्वत लेना और देना दोनों अपराध है। अगर मतदाता रिश्वत ले रहा है और राजनीतिक दल दे रहे हैं तो दोनों अपराध कर रहे हैं।
दोनों अपराधी।
लेकिन लगता है इससे कभी निजात पा पाएंगे इस तरह की जो लॉलीपॉप मतदाताओं को दी जा रही है और मतदाता लगातार लेता जा रहा है, उस पर कोई ना नुकुर नहीं हो रही, पैसा आएगा कहाँ से? आपने कहा एक बड़ी आ, सवाल सरकार के सामने, kamalnath जी की जब सरकार आई थी madhyapradesh में 2018 में, तो ये था कि खजाना खाली मिला है। शिवराज जी जो दम भरते हैं वो कहते हैं कि मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं है। आप कर्जे कर करके पूरे प्रदेश को कर्ज में डाल के और फ्री में योजनाएं भी, इसकी जगह ऐसा नहीं कर सकती क्या सरकारें कि लोगों को रोजगार दे दें, स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी चीज़ फ्री कर दें, सबको समान शिक्षा मिल जाए, तो इस पर विचार क्यों नहीं करती सरकारें?
मैंने कहा ना कि हर तरफ इमीडिएट गेन तुरंत लाभ की जो एक प्रवृत्ति बढ़ी है हमारे आचरण में, हमारे रोज़मर्रा के आचरण में भी बढ़ी है कि शॉर्टकट इसमें दिखता है। यानी मैं संदर्भ से हटके कहूँगा कि शाहरुख खान की एक फ़िल्म थी, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे। तो उसमें हम सब जानते हैं कि एक बड़ा प्रसंग आता है कि यानी काजोल की माँ, यानी मैं यहाँ अभिनेता और अभिनेत्रियों का नाम ले रहा हूँ, वहाँ उनका पात्र का क्या नाम था ये मुझे याद नहीं। तो वो कहते हैं कि वो इसके पिता तैयार नहीं होंगे, तुम इसको भगा के ले जाओ। तब शाहरुख कहते हैं कि उसमें जो संवाद डाला गया कि मेरी माँ ने मुझसे ये कहा था कि जीवन के हर मोड़ पर तुम्हें दो रास्ते मिलेंगे, एक रास्ता सही होगा, एक रास्ता कठिन होगा, एक रास्ता गलत होगा। जो गलत रास्ता होगा वो बहुत जल्दी परिणाम देगा ऐसा लगेगा, लेकिन ध्यान रखना बेटा कि वो जो रास्ता तुम्हें सरल दिख रहा है वो गलत ही होगा। तो इसलिए मैं इसको भगा के नहीं ले जाऊंगा, पिता की अनुमति से ही ले जाऊंगा। खैर वो प्रसंग की बात हुई। मेरा मतलब ये है कि राजनेताओं को और भारतीय राजनीति के सभी राजनीतिक दलों को इस बात पर, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी संज्ञान लिया है और निश्चित रूप से ये सोचना ही चाहिए केंद्र से लेकर राज्य तक और नगरीय निकाय तक कि हम लोगों को आत्मनिर्भर बनाएं, आत्मसम्मान से उन्हें जीने का अवसर दें। जैसा कि आपने कहा कि शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य, इन मूलभूत सुविधाओं को उपलब्ध कराएं, बजाय इसके उनको अकर्मण्य बनाएं कि उनको डेढ़ हज़ार, दो हज़ार फ्री में राशन, बहुत वंचित है। और अगर कोई भूख से पीड़ित है तो निश्चित रूप से सरकार की जवाबदारी है और सरकार भी चिंता करे, क्योंकि सरकार किसी को यानी मूलभूत सुविधाओं के अभाव में मरने दे ये भी, भी मैं कहना नहीं चाहता, सरकार का वो भी एक दायित्व बनता है। लेकिन ये जो प्रलोभन की राजनीति है वो निश्चित रूप से, पर आप कह रहे हो कि ये कब तक चलेगा, ज़्यादा मुझे लगता है मैं आशान्वित हूँ, लोग समझ रहे हैं।
आशान्वित हैं, सभी लोग आशान्वित हैं, इसलिए लगता है कि इस पर कहीं कंट्रोल किया जाएगा, नहीं तो श्लोक भी बदलने पड़ेंगे। आप कर्म की बात कर रहे थे, कर्मणा वादे का रस्ते माँ फलेषु कदाचना, उसकी जगह आ और लगाना पड़ेगा, अकर्मण वादे थे माँ फलेषु कदाचना, ऐसी स्थितियाँ ना बने उससे बचाना पड़ेगा। अतुल जी से हम बातचीत के इस दौर को जारी कर रखेंगे, लेकिन फिलहाल लेते हैं छोटा सा ब्रेक।
अच्छा, मस्ती और मुझसे। कौन कहता है पनीर सीधा साधा होता है? ये ना तो सीधा है ना सादा, चटपटा है। नया Milk Magic healthy cube bites spice infused paneer. खाओ कभी भी कहीं भी। Milk Magic healthy cube bites, paneer पे अब मस्ती चढ़ गई।
ब्रेक के बाद जारी है महासंग्राम। महासंग्राम में वरिष्ठ पत्रकार अतुल तारे जी, जो स्वदेश समूह के समूह संपादक हैं। अतुल जी, राजनीतिक दल 140 से नीचे उतरने को तैयार नहीं है दोनों। आपने कहा कि समाजवादी पार्टी भी ताकत लगा रही है, बहुजन समाज पार्टी भी है, आप भी अपना खाता खुलवाएगी, ऐसा नजर आ रहा है, है ना?
निश्चित रूप से।
तो उससे अपन इनकार नहीं करते, लेकिन मुख्य मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच में, लगभग सीटें भी फाइनल जैसी हैं, क्या होगा।
कांग्रेस।
अब सवाल ये उठता है, कांग्रेस भी 140,
हम्म।
भाजपा भी 140, कैसे संभव है दोनों के लिए?
नहीं तो अब अनुराग जी वो युद्ध के मैदान में हैं, अगर वो ये कहें कि हम सौ जीत रहे हैं तो वो क्यों कहेंगे?
नहीं, मैं तो एक एक पत्रकार से, एक संपादक से जानना चाहता हूँ जो दिन भर रिपोर्टर से घिरा रहता है, जिसके पास पल पल में खबरें आती हैं, वो खबरें क्या हैं, जमीन क्या कह रही है, ग्रास रूट लेवल से क्या निकल के आ रहा है?
हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म। जमीन मैंने कहा ना कि हम लगभग लगभग दोनों ही दल अपने आंतरिक सर्वे में मान रहे हैं कि हम 2018 के ही आसपास आज की तारीख में अंदर से भारतीय जनता पार्टी भी यह कहने की स्थिति में नहीं है कि हम सरकार में वापसी कर रहे हैं। वहीं कांग्रेस को भी नहीं लग रहा, कांग्रेस भी जानती है कि हम वापसी करना इतना आसान नहीं है। दोनों ही दल लगभग लगभग 100 और 110, 100 110 के आसपास, मेरा अपना आकलन है, कम ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि अभी चुनाव बढ़ेगा आगे। और लेकिन मैं एक बात ज़रूर इसमें जोड़ना चाहूँगा कि आज से चार महीने पहले, चार महीने पहले जो भारतीय जनता पार्टी की स्थिति थी और जो चालीस साठ का, भाजपा ने तेज़ी से कमबैक किया है, कमबैक किया है।
जो 40-60 का मुकाबला था, ग्रो किया है,
और उसमें अब वो हालांकि इस योजना पे अपन ने पर्याप्त बात की, लेकिन कहीं ना कहीं उस लाडली बहना ने भी असर दिखाया है और भारतीय जनता पार्टी के अपने चुनावी प्रबंधन ने भी अपना असर दिखाया है।
असर दिखाया है। लेकिन मैंने एक चीज़ और देखी, मैं लाडली बहना की चर्चा हुई है, तमाम लाडली बहना को लाभ है, उसमें से कुछ को उस पैसे की वाकई ज़रूरत होगी, तमाम लोगों को नहीं भी होगी।
हम्म,
तमाम लाडली बहना ऐसी हैं जो टैक्स पेयर हैं, वे बड़ी खफा हैं सबसे।
हम्म,
तो आपको नहीं लगता कि जब एक कुछ लोग आपके पक्ष में हैं तो कुछ आपके विरोध में भी होंगे?
हो सकता है, लेकिन उसका प्रतिशत उतना नहीं होगा। भारतीय मानस जो है, यानी टैक्स पेयर इस बात पर सोचने लगा है, ये बात सही है, लेकिन भारतीय मानस हमेशा देने का बड़ा आग्रही रहा है और निश्चित रूप से जो टैक्स पेयर हैं आ, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी ही होगी, तभी आज वो करदाता हैं। तो कहीं ना कहीं उनके मन में भी ये भाव तो है कि अगर कोई वंचित और किसी को नीडी है, उसको अगर सरकार हज़ार डेढ़ हज़ार जो भी देती, अभी मैं उसके गुण दोष पे नहीं जा रहा, तो वो आक्रोश उतना नहीं है जितना लाभान्वित होने को लेकर उनके मन में भी एक सुकून है।
अच्छा, अब अपन सीटों की बात करते हैं। आपने कहा कि 18 वाली स्थिति पे 100 से 110 के बीच में सारी दोनों पार्टियां। अब जो तीसरे मोर्चे की कई बार बात होती है, तो मोर्चा तो मध्य प्रदेश में कोई बनता नहीं है।
जी।
जो एक इंडिया गठबंधन बनना था तो अखिलेश की टिप्पणी मुझे बहुत अच्छी लगी। युवा नेता हैं उन्होंने बड़ा साफ साफ कहा है कि जैसा व्यवहार कांग्रेस हमारे साथ madhyapradesh में कर रही है ठीक वैसा ही बर्ताव हम उनके साथ uttarpradesh में करेंगे। इसमें कोई बुराई नहीं, राजनीति में इतना खुल के आना चाहिए।
होता है।
दो सीटें उनकी पिछली बार 2018 में भी थी, बहुजन समाज पार्टी ने भी अपना खाता खोला था, आप नहीं थी, इस बार आप ताकत लगा रही है।
आप भी।
तो आपको लगता है कि खास करके आप और हम जिस बेल्ट से उठते हैं, जो uttarpradesh और madhyapradesh की सीमाएं लगती हैं, वो हम रीवा से शुरू करें, हम उसको ग्वालियर से शुरू करें, हम उसको छतरपुर से शुरू करें, तो बहुत बड़ा ऐसा बेल्ट है कि जहाँ इन लोगों की आमद हो सकती है।
हम्म हम्म होगी ना, लेकिन ये आमद सीट में कितनी कन्वर्ट होती है ये देखना है। अभी मुझे जो दिख रहा है, आज अपन बात 20 अक्टूबर को कर रहे हैं, 17 नवंबर आते आते बहुत सी परिस्थितियां बदलेंगी। 20 अक्टूबर की बात करें तो मेरा ये मानना है कि ये कहीं ना कहीं कांग्रेस को डैमेज ज़्यादा करेंगे, क्योंकि जो एक आक्रोश का वोट है, जो जिसको कांग्रेस अपना आधार मान रही है जीतने, कांग्रेस की अपनी कोई यूएसपी को लेकर वो चुनाव मैदान में है ऐसा नहीं है। वो ये मान के चल रही है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ इतना आक्रोश है कि हम सरकार में आ जाएंगे। हम क्यों आ जाएंगे इसके इसका उत्तर उनके पास भी बहुत अच्छा नहीं है।
नहीं, इसका उत्तर मैं देता हूँ।
हम्म,
इसका आ, मुझे लगता है कई बार कि हमारे पास पुण्य ना हो, लेकिन आपने पाप बहुत किए हैं।
हम्म, हम्म, हाँ बस बस इसलिए <laughs> बस हम इसलिए आ जाएंगे कि उनसे लोग नाराज हैं।
<laughs> कि हम उन पुण्य के भागी हैं कि नहीं है हमें नहीं पता, लेकिन आपने पाप बहुत किए हैं।
हम्म, हाँ हाँ नहीं हाँ आप नहीं, इसलिए हम आ जाएंगे। तो ये जो आक्रोश का वोट है ये बटेगा तो इसका स्वाभाविक लाभ भारतीय जनता पार्टी को होने वाला है। आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी और क्योंकि खासकर बसपा का जो वोट है, बसपा का वोट है जो परंपरागत रूप से हम भी जानते हैं कि कांग्रेस का वोट रहा है और धीरे धीरे
लेकिन लेकिन अतुल जी, इसमें एक चीज़ और है कि उस वर्ग को बीजेपी ने बहुत तेजी से अपनी तरफ मोड़ने का प्रयास किया, मोड़ा भी है।
मोड़ा भी है, मोड़ा भी
और तमाम सीटों पे जहां बीजेपी नहीं जीतती थी, अगर हम डिंडोरी से मंडला से शुरू करें और श्योपुर तक जाएं, तो तमाम ऐसी सीटें थी जहां इनकी कभी भाजपा की अप्रोच नहीं हुआ करती थी, वहां बीजेपी ने अपनी ताकत बनाई है, तो नुकसान तो उसको भी होगा वहां।
हम्म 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 हम्म
और भले ये लोग ना जीत पाए, लेकिन ये मुझे लगता है बीजेपी कांग्रेस के कई नेताओं के जीत हार के समीकरण बदल देंगे,
हार में बदल निश्चित रूप से। परंतु मैंने कहा ना कि अभी जो तुलनात्मक अध्ययन मुझे लगता है मेरे अपने आकलन के आधार पर कि वो भारतीय जनता पार्टी को बिल्कुल नुकसान देंगे ये मैं नहीं कह रहा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से अधिक नुकसान कांग्रेस को होगा।
कांग्रेस को करेंगे। अच्छा, एक और बड़ी चीज़ निकल के आई कि सरकार जो भी बनाएगा तीन तारीख बताएगी दिसंबर में कि ऊँट किस करवट बैठ रहा है, लेकिन भाजपा ने इस बार मुख्यमंत्री का चेहरा सामने नहीं रखा। अभी तक ऑफिशियली कहीं से नहीं कहा गया कि शिवराज जी पुनः मुख्यमंत्री बनेंगे।
और बल्कि उन्होंने एक ऐसी कतार खड़ी कर दी जिसमें बड़े बड़े नाम है। अगर हम आदिवासी नेता देखें तो कुलस्ते साहब, पिछड़े वर्ग में ही देखें, शिवराज जी के समकालीन नेता हैं और प्रतिद्वंदी भी रहे हैं एक समय पे और मित्र भी रहे हैं। प्रहलाद पटेल, हम वैश्य समुदाय से देखें तो कैलाश विजयवर्गीय। और फिर पार्टी में एक कॉमन मैन कौन होता है तो वो ढूंढ के जब ढूंढा जाता है तो एक ही कॉमन मैन है, वो है नरेंद्र सिंह तोमर, राजपूत समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो ऐसा कोई वर्ग नहीं छिड़ा, हर जगह से उन्होंने मुख्यमंत्री पद का एक बड़ा चेहरा सामने ला के रख दिया है।
देखिए, अब ये सब रणनीति की बात है। अब ये चुनाव परिणाम बताएँगे कि ये रणनीति कितनी कारगर साबित हुई। होता क्या है कि अक्सर हम जो आकलन करते हैं और वो स्वाभाविक तरीका भी यही होता है कि परिणाम से हम ये अंदाज लगाते हैं कि वो पद्धति ठीक थी या नहीं थी। अगर परिणाम सही है तो वो पद्धति को भी सही करार दिया जाएगा और अगर परिणाम गलत है तो वो पद्धति में ही खोट था ये कहा जाएगा। भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व की बात कर रहा हूँ मैं, केंद्रीय नेतृत्व की, कि वो ये मान के चल रहा है कि हम मध्य प्रदेश के चुनाव को एक सामूहिक नेतृत्व के आधार पर जनता के साथ पहुँचेंगे, जनता के पास पहुँचेंगे। अब इसका लाभ भी है और इसके खतरे भी, दोनों ही बातें हैं। एक सामने चेहरा न होने से निश्चित रूप से जो आपने कहा कि कोई मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं है, इसका एक नुकसान भी हो सकता है। वहीं दूसरी ओर चूँकि वो एक कलेक्टिव लीडरशिप के साथ लोगों के पास पहुँच रहे हैं, तो अपने अपने बेल्ट में निश्चित रूप से, जैसे कि आपने नाम लेके कहा कि अगर कैलाश जी मालवा के क्षेत्र में या अनुसूचित जनजाति के क्षेत्र में जाएं तो फग्गन सिंह जी, इधर प्रहलाद जी, इधर नरेंद्र सिंह जी, तो अपने अपने पॉकेट्स में, मेरा पॉकेट से आशय ये नहीं कि वो किसी पॉकेट के ही नेता हैं, पर निश्चित रूप से उनका स्वाभाविक प्रभाव उन क्षेत्रों में अधिक है। तो मतदाताओं को एक, और खासकर कार्यकर्ताओं को, मतदाताओं से अधिक कार्यकर्ताओं को, चुनाव में मतदाता का रोल तो बाद में शुरू होता है, पहले कार्यकर्ताओं का होता है। तो मैं चूंकि ग्वालियर से आता हूँ तो नरेंद्र सिंह जी के दिमनी चुनाव लड़ने से कार्यकर्ताओं में अकेली दिमनी विधानसभा नहीं, मुरैना और ग्वालियर दोनों ही जगह एक स्वाभाविक रूप से उत्साह है कि नरेंद्र सिंह जी विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं, भावी मुख्यमंत्री के रूप।
अब भावी मुख्यमंत्री के रूप में देख रहे हैं उनको वहाँ के लोग,
तो कार्यकर्ता अगर रिचार्ज होता है, और यही मुझे लगता है कि केंद्रीय नेतृत्व का सोच रहा होगा कि हम कलेक्टिव लीडरशिप के साथ जाएं, क्योंकि 18 साल शिवराज जी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, तो केंद्रीय नेतृत्व का आकलन ये रहा होगा इसके पीछे, वो कितना सही है कितना गलत है इस पर मैं नहीं जाना चाहूँगा कि हम अगर कोई एक चेहरा लेके ही जाते हैं और शिवराज जी नहीं तो क्या हम सिर्फ नरेंद्र सिंह जी का लेके जाएं क्या, कैलाश जी का लेके जाएं क्या, प्रहलाद जी का लेके जाएं क्या, या शिवराज जी का भी चेहरा नहीं है ऐसा भी नहीं है। शिवराज जी बुधनी से चुनाव लड़ ही रहे हैं। शिवराज जी आज भी मध्य प्रदेश के लोकप्रिय नेताओं में से एक है और पब्लिक कनेक्ट उनसे बेहतर किसी का नहीं है।
सबसे लोकप्रिय नेताओं में से, सबसे लोकप्रिय नेता है, किसी का नहीं।
तो चेहरा एक नहीं है, कई चेहरे हैं और उसका भारतीय जनता पार्टी को लाभ मिल भी सकता है, मुझे ऐसा लगता है।
बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि अगर प्रयोग सफल होगा तो सबकी जवाबदारी उसमें हो जाएगी और असफल होगा तो कोई मुझे नहीं लगता कि इस जवाबदारी को कहेगा कि हमारे कारण मैंने किया है।
हम्म। हाँ मेरे कारण हम्म
लेकिन एक बड़ी रोचक बात इस दौरान हुई कि जो बड़े नेता भाजपा के अपने समर्थकों के लिए, या हम उसको पट्टावाद भी कहते हैं सामान्य बोलचाल की भाषा में, अपने समर्थकों के लिए, अपने पट्टों के लिए टिकट मांग रहे थे, अब वो किस मुंह से टिकट मांगते जब खुद ही उनको टिकट मिल गए तो?
हम्म है ना, कई जगह ये तो परिस्थितियाँ हुई है कि उसके उस समय कई मज़ेदार मज़ेदार चुटकुले, मीम ये भी सब चले कि पिताजी बहू ढूंढने गए थे और खुद ही ब्याह कर लाए।
ब्याह कर लाए।
<laughs> और मुझे अधिकृत रूप से तो मैं कहने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि शायद सभी नेताओं को भी ये आकलन होगा या अंदाज़ा होगा कि नहीं, I am not sure कि उनको भी ये लग रहा था क्या कि मैं विधानसभा चुनाव लड़ूंगा, लेकिन राजनीति में सरप्राइज फैक्टर देने के लिए मोदी जी हमेशा जाने जाएंगे।
मैं मोदी जी नहीं, उसको मैं मोशा कहूँगा, उसको मोदी जी और शाह साहब तो उससे एक मोशा शब्द बना है कि मोशा करते हैं चमत्कार, हर जगह मच जाता है हाहाकार।
हम्म,
तो इस तरह की चीज़ें कि जहाँ लोग सोचना बंद करते हैं वहाँ से वो सोचना शुरू करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, वहाँ सोचना शुरू कर।
और जैसा अतुल जी ने बताया कि 2018 की ज़मीन पर ये चुनाव लड़ा जा रहा है, भले ही हम पाँच साल आगे तेईस में आ गए हों, लेकिन स्थितियाँ वैसी ही बनती नज़र आ रही हैं। और बाकी सब आप मतदाताओं के हाथ में, आप किसको कैसा वोट करते हैं, और हम अपील करेंगे कि आप वोट जरूर करें। अतुल जी आप स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत आभार। महासंग्राम में इतना ही, आप देखते रहिए dakhalnews. नमस्कार।
धन्यवाद अनुराग जी और dakhalnews के सभी दर्शकों।
आप देख रहे हैं dakhalnews.